नवस्कार मैं मनोश कुमार मिश्ट सम्वेदियं ग्यान इंद्रियां मैं आज आख आएए देखते हैं हमारे आखों की क्या विशिष्टा है आखों को द्रिश्य इंद्रिय कहा जाता है मानव मस्तिष्क के बाद आखे ही शरीर का दूसरा सबसे जटिलंग है आखों के द्वारा हम वस्तिष्क के आकार, रंग, प्रकास और अंधकार कानभौ करते हैं हमारी आख में एक पारदर्शी उत्तर लेंज होता है इसी लेंज के द्वारा वस्तिष्का प्रतिविंब आख के अंदर बनता है और उसी शितर को हम देखते हैं आई कुछ और भी जानते हैं मानव नित्र किसी भी वस्त का प्रतिबिंब द्रिश्टी पडल यानि गेटिना पे वास्त विक वो उल्टा बनाते हैं एक सामान्य मनुष्य के लिए सुवस्पष्ट दर्शन के नियुंतम दुरी 25 सिंटिमीटर होती है और नित्र दान के समय नित्र का कौर्णिया दान किया जाता है मनुष्य की आख अधिक्तम 150 डिकलित तक देख सकती है मनुष्य की आखों का द्रिश्टी अस्थाई तो एक पटे 16 सेकेंड होता है रताओधी रोग बिटामिन एक ही कमी से होता है हमारी आखों का मेगा पिक्षल 576 होता है ये मेगा पिक्षल क्या है अक्सर मोबाइल के कैमरे की जब आती है तो मेगा पिक्सल चर्चा में लोग लाते हैं मेगा पिक्सल यानी मिलियन पिक्सल और एक मिलियन बराबर दस लाग पिक्सल होते हैं कैमरे में लगे सेंसर में बहुत छोटे छोटे पिक्सल होते हैं फोटो लेते समय हर एक पिक्सल, कलर, लाइट और कंड्रास्ट को कैप्चर करता है। सभी पिक्सल आपस में मिलकर फोटो का निल्मार करते हैं। कैमरा जितना अधिक पिक्सल वाला होगा फोटो उतना ही अच्छा होगा। कुछ जानवरों की आखें रात में चमकती हैं। ऐसा क्यों होता है? आईए इसको देखते हैं। बिल्ली, सेर, चीता, तेंदुआ समयत कई अने जानवरों की आखें रात में चमकती हैं। इनकी आखों में एक विशेश प्रकार का मरविय पदार्त होता है। मर्वी पदार्थ की पतली परत होती है यह पतली परत आखों पे पढ़ने वाले प्रकास को प्रावर्तित कर देती है इसी कारण इनकी आखें रात को चमकती है तो आज इतना ही अगले भाग में आख के बारे में आख के बारे में आख के बारे में चल्चा करेंगे तब तक के कर दो कर दो कर दो कर दो